Friends, welcome back to my YouTube channel KUSHAGRA and FAMILY. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बनाएंगे टोमेटो मैगी, तो इसके लिए आप मेरे वीडियो पर बने रहिए और वीडियो को एंड तक देखना ना भूलिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने आठ टमाटर को अच्छे से धुल लिया हुआ है और एक बाउल में टोमेटो को निकाल लिया हुआ है। यहाँ पर हमने दो पैकेट मैगी भी लिया हुआ है। मैगी हमने यहाँ पर दो पैकेट लिए हुए हैं। अब फ्रेंड्स, हम सभी टमाटर को एक गिलास पानी में पहले उबाल कर नमक डालकर अच्छे से उबालेंगे। पानी को बॉयल होने तक अच्छे से उबाल लेने के बाद ही टमाटर को डालना है। अब यहाँ पर हमने दोनों पैकेट मैगी को एक प्लेट में निकाल लिया हुआ है और हल्का सा हमने तोड़ भी लिया हुआ है। यहाँ पर टमाटर भी अच्छे से बाउल होने लगे हैं और देख, आप देख ही सकते हैं कि बॉयल होने के बाद टमाटर का जो कलर है वो एकदम चेंज भी हो रहा है और इसको हम आसानी से जब ये मैगी बनेगी तो बहुत जल्दी ही पक जाएगी। यहाँ पर फ्रेंड्स, हमने अमूल का बटर भी लिया हुआ है। मैगी को हम बटर में ही बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक दो टुकड़े बटर को अच्छे से गर्म कर लिया हुआ है और उबले हुए टमाटर को हमने बटर में अच्छे से फ्राई किया हुआ है, जिससे कि अंदर तक अच्छे से पक सके। यहाँ पर फ्रेंड्स, हमने पंद्रह से सोलह काली मिर्च भी डाली हुई है। काली मिर्च डालने से जो मैगी का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा लगेगा और सभी टमाटर को हम धीरे-धीरे करके पलटा देंगे। फ्रेंड्स, टमाटर बहुत ही जल्दी पकता है, इसलिए इसको हमें बिल्कुल मीडियम साइज में ही पकाना है, जिससे ये अंदर तक पक सके। अब फ्रेंड्स, टमाटर पूरी तरीके से पक चुका हुआ है और ये अंदर तक फ्राई हो चुका है। इसका कलर एकदम ब्राउन होने लगा है। अब हम एक करछी की सहायता से सभी टमाटर को मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद इसकी एकदम प्यूरी सी बना लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम मैश किए हुए टमाटर में मैगी को डाल देंगे। मैगी को डालने के बाद हम अच्छे से एक मिनट तक मैगी को फ्राई करेंगे, जिससे कि अच्छे से मसाले में टमाटर के साथ मिल जाए और इसका टेस्ट खाने में बहुत ही अच्छा लगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो पैकेट मैगी को लिया हुआ है, तो हम यहाँ पर मेजर करके दो गिलास पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये एकदम से गल जाएगी और इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। अब यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि मैगी और पानी को हमने अच्छे से चम्मच से मिला लिया हुआ है और इसको हम अच्छे से दो मिनट तक पकने देंगे, जिससे कि मैगी अच्छे से पककर तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर हम मैगी मसाला डाल देंगे। दोनों पैकेट मसाले को हमने यहाँ पर डाला हुआ है। नमक आप स्वाद अनुसार ही डालिए, क्योंकि मसाले में भी नमक की मात्रा होती है। आप फ्रेंड्स, यहाँ पर मैगी अच्छे से नब्बे परसेंट तक पक चुकी हुई है। इसको हम थोड़ा और पकाएंगे, अब फ्रेंड्स, मैगी बनकर पूरी तरीके से तैयार हो गई है। इसको हमने एक प्लेट में सर्व कर लिया हुआ है। मैगी को हमने ज़्यादा गलाया हुआ नहीं है। फ्रेंड्स, ये था मेरा छोटा सा वीडियो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और इसी प्रकार के नए नए वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। फ्रेंड्स, आप चाहें तो मैगी में हरी धनिया भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पर हमने धनिया को स्किप किया हुआ है क्योंकि ये नॉर्मल ही बहुत अच्छी लगती है। इसको हम किसी भी तरीके से बना सकते हैं, बट जिस तरीके से हमने बनाई है इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी ट्राई करके देखिए। तब तक के लिए bye, take care all of you.